Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। स्टार्ट करें अपना नेक्स्ट लेक्चर। यस, तो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, सॉरी pharmaceutics में, not pharmaceutical chemistry, pharmaceutics में हम लोग पढ़ रहे थे pharmaceutical dosage form, है ना, अलग अलग जो डोजेस फॉर्म होती है, टैबलेट, capsule, सिरप, जिसमें हम लोगों ने टैबलेट्स को कवर कर लिया था। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं capsule, और इस capsule को आज हम लोग एक ही लेक्चर में कवर करेंगे, ठीक है ना। capsule बहुत टाइप के होते हैं, हम लोग यहाँ फोकस करेंगे hard and soft gelatin capsules के ऊपर। फिर एक चीज बेटा बता दे रहा हूं मैं, यहां पर हमारे सिलेबस में hard and soft gelatin capsule लिख के छोड़ दिया गया है। अब उसके अंदर क्या पूछेगा कुछ स्पेसिफाई नहीं किया गया है। तो बेसिक बेसिक चीजें, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, उसकी मैन्युफैक्चरिंग, है ना, ये सब बेसिक बेसिक चीजें तो पढ़नी ही पड़ेंगी, क्योंकि नहीं पता अंदर से सवाल कैसा आएगा। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। डेफिनेशन हम सबको पता ही होगी इसकी, और अदरवाइज मन से ही बना सकते हैं। तो क्या कह रहा है, capsules are the solid dosage form, ये हम सबको पता है। अब सॉलिड डोजेस फॉर्म मैं नहीं बताऊंगा, पहले टैबलेट वाले उसमें लेक्चर में क्लियर किया था मैंने। Capsules are solid dosage form in which the drug substance is enclosed in a, जो ड्रग सब्सटेंस है हमारा, जो ड्रग्स होती है वो इनक्लोज, इनक्लोज मतलब कवर कर दी जाती है ना, capsule की कवरिंग के अंदर रखा जाता है। In a water soluble shell, capsule हमारे पेट में जाकर घुल जाता है, तो वाटर सॉल्युबल शेल के अंदर इंक्लोज किया जाता है। और एन इन्वेलप, इन्वेलप तो पता ही है क्या होता है, लिफाफा, ठीक है ना। A capsule shell is made from gelatin. Capsule का जो शेल होता है, शेल मतलब जो उसका खोखला खोल होता है, capsule का खोल होता है, ठीक है ना, खोल मतलब समझ रहे हो, ये capsule होता है ना, इस तरह से दो पार्ट होते हैं इसके। It made from gelatin. बेटा ये जेलेटिन, बहुत से बच्चे कंफ्यूज है, gelatin, gelatin, hard gelatin, soft gelatin, gelatin क्या है। अभी हम देखेंगे जेलेटिन को भी डिटेल में समझेंगे। The capsules are available both as hard capsule and soft capsule. तो हार्ड capsule कौन सा होता है बेटा? हार्ड capsule वही होता है जिसको आप दो पार्ट में खोल लेते हो, उसके अंदर पाउडर वगैरह निकाल लेते हो। सॉफ्ट कौन सा होता है, जैसे कि आपने कभी खाया होगा वो फिश वाला ऑयल का capsule आता है ना, गोल्डन कलर का, पूरा पैक होता है, वो सॉफ्ट सॉफ्ट सा होता है, उसे सॉफ्ट capsule कहते हैं, ठीक है। आगे आते हैं तो एडवांटेज capsule के क्या क्या है हमारे पास। The drugs having unpleasant odour, जिसकी बदबू है, थोड़ी सी गंदी सी बदबू आती है, टेस्ट गंदा है, उसको हम लोग एडमिनिस्टर कर सकते हैं इजीली capsule के अंदर बंद करके इन अ टेस्टलेस शेल। जो capsule का शेल होता है वो टेस्टलेस होता है, उसके अंदर डाल करके हम इजीली उसे खा सकते हैं। They are smooth, become very slippery, काफी स्मूथ होती हैं, स्लिपरी होती हैं, when moist, जब गीली होती हैं, and can be easily swallowed, और इजीली उन्हें निगला जा सकता है। They are economical, सस्ती होती है अपनी। They are easy to handle and carry, उनको कैरी करना, हैंडल करना काफी आसान होता है। The capsules release the medicament as and when desired. Capsule अपने अंदर से दवाइयों को तभी निकालता है। ऐसा भी हम capsule को या, या फिर यूँ कहें, हम capsule को ऐसा बना सकते हैं कि हमें जब उसको अंदर से दवाइयाँ निकालनी है, जैसे कि हम लोग क्या पढ़ते हैं, एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स पढ़ते हैं, ठीक उसी तरीके से हम लोग एंटेरिक कोटेड capsule भी बना सकते हैं। क्लियर है? Capsules are made from gelatin. Gelatin, gelatin, gelatin क्या है सर ये जेलेटिन? जेलेटिन जल्दी से बता दो, दिमाग में आ रहा होगा सर जेलेटिन क्या है। जेलेटिन ने परेशान कर लिया, जेलेटिन क्या है ये? जेलेटिन एक कंपाउंड होता है, जेलेटिन एक केमिकल होता है, होता है। एग्जैक्टली जेलेटिन क्या होता है देखते हैं अभी। Capsule are made from gelatin and hence they are therapeutically inert. Gelatin की बनी हुई होती है, इसीलिए उसका कोई भी थेरेप्यूटिक इफेक्ट नहीं होता है, इनर्ट होती है वो। इसके बाद देख लेते हैं हम लोग जेलेटिन को भी देख लेते हैं, जेलेटिन क्या होता है देख रहे हैं अभी, एक मिनट रुक जाओ बस, अभी देख रहे हैं। They are attractive in appearance, देखने में काफी अच्छी लगती है capsule. प्रोडक्ट आइडेंटिफिकेशन है ना, अलग अलग कलर्स की होती है तो उसको ढूंढना आसान होता है, छोटी बड़ी होती है तो प्रोडक्ट को हम इजीली फाइंड कर सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट हमने बना के तैयार किया हुआ है। डिफरेंट साइजेस अवेलेबल हैं। Specialised dosage form can be made, special type के डोजेस फॉर्म हम लोग बना सकते हैं, जैसे कि च्यूएबल चबाने वाले capsule, extended release, sustain release capsules भी हम लोग बना सकते हैं, just like tablet. Now disadvantage क्या है? They are hygroscopic, the hygroscopic drug can not be filled in capsule. ऐसे ड्रग्स जो पानी को सोखते हैं उसको हम capsule के अंदर नहीं भर सकते हैं क्योंकि capsule बेकार हो जाएगा। They absorb water present in the capsule, क्योंकि जो capsule के शेल में पानी मौजूद होता है, capsule बनाते वक्त उसका शेल जो होता है उसके अंदर पानी होता है बेटा, ठीक है ना। तो पानी ऐसा नहीं है कि गीला गीला होता है, लेकिन हाँ पानी होता है। कोई चीज ऐसी जो पानी सोखने की क्षमता रखती है तो शेल के अंदर से पानी को सोख सकती है, and hence make it very brittle. अब वो फिर बहुत ज्यादा ब्रिटल हो जाएगा, टूट सकती है, ठीक है। capsule के अंदर जब पानी सूख जाएगा तो capsule नॉर्मली देखा होगा तुमने, जो नया नया capsule होता है वो ऐसा दबा दो तो जल्दी टूटता नहीं है, लेकिन जो capsule पुराने होते हैं एक्सपायरी के पास आ जाते हैं, या फिर किसी capsule को तुमने धूप में रखा छोड़ दिया है गलती से, फिर तुम उसको ऐसे प्रेस करोगे चट्टे से टूट जाता है। देखा होगा तुम लोगों ने, नोटिस करना इस चीज को। Which ultimately breaks into the pieces, फिर वो चूर चूर सा हो जाता है। The concentrated preparation which need previous dilutions, ऐसी प्रिपरेशन जिनको डाइल्यूशन की जरूरत है उसको हम डायरेक्ट ना दे करके, एक साथ ना दे करके, डाइल्यूट करके थोड़ा थोड़ा करके देना पड़ता है। Are unsuitable for capsule because it may lead to irritation in stomach if administered as such. क्योंकि अगर हमने इसको ऐसे जो कंसंट्रेटेड प्रिपरेशन होती है जिनको हमको डाइल्यूट करने की जरूरत पड़ती है उनको capsule में भर दिया तो capsule जैसे ही घुलेगा पूरा ड्रग एक साथ निकल के बाहर आ जाएगा, फिर वो क्या करेगा हमारे पेट में जाके जलन वगैरह पैदा कर सकता है। तो ये कुछ इसके डिसएडवांटेज हैं जो कि कम है लेकिन हाँ है। अब टाइप्स ऑफ capsule की बात करें तो हार्ड और सॉफ्ट जेलेटिन के आधार पर ही इसे क्या किया गया है, डिफरेंशिएट किया गया है, hard gelatin capsule और soft gelatin capsule. तो हार्ड क्या होता है, सॉफ्ट क्या होता है, आओ उससे पहले हम समझ लें जेलेटिन्स क्या होते हैं।
तो बेटा देखो जेलेटिन क्या होता है, ठीक है ना, यहाँ पर अभी कुछ लोग चकरा जाएंगे। <laughs> तो कौन लोग चकरा जाएंगे, शायद मैंने एक बार तुमको ध्यान हो फार्माकोग्नोसी पढ़ाते वक्त बताया था कि बर्फी के ऊपर जो चांदी लगी होती है, याद आ रहा है, बर्फी के ऊपर जो चांदी लगी होती है वो किसकी बनी होती है, मतलब बनी तो चांदी की होती है लेकिन उसको बनाने के लिए आ, एनिमल्स की इंटेस्टाइन का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। तो वो बात मैंने क्यों बताई थी, वो मैंने इसलिए बताई थी क्योंकि जैसे कि होता है ना करके कि हम लोग कहते हैं करके तो कहीं ना कहीं एनिमल का टच आता है उसके अंदर, वैसे जेलेटिन का है यहाँ पर। जेलेटिन और gelatin is a translucent colourless, translucent मतलब पूरा आर पार नहीं, पूरा ओपेक नहीं, मतलब ऐसा नहीं कि पूरा आर पार दिख जाए, ऐसा नहीं कि बिल्कुल आर पार ना दिखाई दे, ट्रांसल्यूसेंट सा रहता है, आधा अधूरा मटमैला टाइप का। फ्लेवरलेस फूड इंग्रेडिएंट, एक फूड इंग्रेडिएंट है, commonly derived from collagen. Collagen कहां पाया जाता है, याद आ रहा है, taken from animal body parts. <laughs> ठीक है, इसीलिए कई बार कुछ लोग देखा होगा तुम लोगों ने, जो लोग थोड़ा सा है दवाइयां खाने से, मतलब जो लोग कतई बिल्कुल ही एकदम वो है करके capsule वगैरह कुछ लोग नहीं खाते जिन लोगों को पता होता है, क्योंकि ये एनिमल पार्ट्स का बना हुआ है, है ना। कुछ लोग बिल्कुल शाकाहारी के नहीं, हम जानवरों की कोई चीज़ ही नहीं खाएंगे, तो ऐसे केस में कुछ लोग capsule खाना प्रेफर नहीं करते हैं, क्योंकि यहां पर क्या है, ये जेलेटिन जो है capsule का वो एनिमल के पार्ट से बना हुआ है, एनिमल के कोलेजन से बना हुआ है। It is brittle when dry, जब सूखा हुआ होता है तो काफी ब्रिटल जो है ना, कांच जैसा होता है, चकनाचूर कर सकते हैं। एंड रबरी व्हेन मॉइस्ट, और रबड़ जैसा होता है जब ये क्या होता है, गीला गीला होता है। तो ये एनिमल के अंदर कोलेजन पाया जाता है, कोलेजन हम सबको पता है, हमारी बॉडी में भी कोलेजन पाया जाता है, ठीक है, उससे बनता है। इट इज ब्रिटल, ठीक है, ये हो गया। It may also be referred as, इसको हम लोग hydrolysed collagen, collagen hydrolysate, gelatin hydrolysate, hydrolyzed gelatin and collagen peptides after it has undergo hydrolysis. Hydrolysis होने के बाद हमको, हम लोग इसको इन तमाम नाम से जानते हैं। It is not so important, but हमें ये पता होना चाहिए। This is the one marks question. Gelatin आता कहां से? कोलेजन, एनिमल्स के अंदर कोलेजन पाया जाता है, वहां से बनता है, ठीक है। It is commonly used as gelling agent. अब देखो यहां पे बात समझना, देखो ये जेलिंग एजेंट का काम करता है फूड के अंदर, बेवरेजेस के अंदर, मेडिकेशंस, ड्रग और vitamin, capsule, photographic films, paper and cosmetic. इसीलिए तुम लोगों ने देखा होगा बेटा, कई बार खाने के ऊपर ना ऐसे ग्रीन ग्रीन गोला होता है, किसी के ऊपर ऐसे ब्राउन गोला होता है, याद है फूड की पैकिंग के ऊपर एक ग्रीन मार्किंग सी होती है, ब्राउन मार्किंग सी होती है, ठीक है। बात करेंगे इसके ऊपर, कभी डिस्कशन करेंगे, कभी चेक करना है, कभी ग्रीन ऐसे स्क्वायर में ग्रीन मार्किंग से रहती है फूड पैकेट के आगे पीछे कहीं ना कहीं, जो ये इंडिकेट करती है ग्रीन का मतलब हो गया प्योर, इसके अंदर किसी भी टाइप का एनिमल प्रोडक्ट इस्तेमाल नहीं हुआ है, ठीक है। What kind of gelatin is used in capsule, किस प्रकार का जेलेटिन इस्तेमाल हो रहा है? Primary gelatin type used in capsule are typically from bovine, bovine मतलब काउ, काउ से निकला हुआ, एंड पोर्सिन मतलब पिग, तो समझ लो। <laughs> मतलब आ, काव, गाय और सुअर के मतलब मार करके उसके अंदर से कॉलेगन को निकाल करके उसे सुखा करके फिर capsule बनाया जा रहा है, ठीक है। Raw material bovine bone gelatin, bovine के बोन का जो बोविन मतलब हो गया अपना काव, उसके जेलेटिन होता है। For example contribute to capsule firmness, वो capsule का फर्मनेस मजबूत बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Porcine option on the other hand offers plasticity, clarity and characteristics. यहीं पे अगर हम बात करें जो पोर्सिन पिग वाले का अगर लिया जाए तो प्लास्टिसिटी और क्लैरिटी की कैरेक्टरिस्टिक्स प्रोवाइड करवाती है। तो क्लियर हो गया ये जेलेटिन कहां से आ रहा है और किस चीज का बना हुआ होता है। ओके, ये बात हो गई। अब बात करते हैं, ये देखो हार्ड जेलेटिन, जो ये वाले capsule होते हैं ना इनको हार्ड जेलेटिन कहते हैं, है ना, काफी हार्ड से रहते हैं ये। इसके अंदर मेडिसिन भर दी जाती है, ठीक है। जो ये वाला पार्ट होता है इसको हम लोग बॉडी बोलते हैं, जिसके अंदर मेनली दवाई भरी होती है, और इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, कैप बोल देते हैं। क्लियर है, चलें आगे। तो hard gelatin capsule आगे आते हैं। These are used for administration of solid medicaments, इनको इस्तेमाल करते हैं। सॉलिड पाउडर क्या है, सॉलिड, सॉलिड दवाइयां, पाउडर है, ग्रेन्यूल्स हैं, ठीक है, उनको देने के लिए capsule का हार्ड जेलेटिन का इस्तेमाल किया जाता है। The capsule shell is prepared from gelatin, gelatin से प्रिपेयर किया जाता है। Colour and titanium dioxide, gelatin का इस्तेमाल होता है, कलर कोई कलर देना होता है, और titanium dioxide to make it opaque, और टाइटेनियम डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं कि ये पूरा ओपेक हो जाए। ओपेक मतलब इसके आर पार ना दिखाई पड़े, ओपेक मतलब जिसके आर पार चीजें नहीं दिखाई पड़ती हैं। It consist of two parts, body and cap. दो पार्ट होते हैं, बॉडी और cap. The powder material is filled into the cylindrical body. ये सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, इसके अंदर पाउडर मटेरियल भर दिया जाता है of the capsule, and then उसके बाद the cap is placed over it, उसके ऊपर कैप लगा दी जाती है, ठीक है। Typically filled with dry solid, typically आमतौर पर इसको ड्राई सूखे सॉलिड से भरा जाता है, जैसे कि पाउडर से भर देंगे, ग्रेन्यूल से, पैलेट से, या कोई टैबलेट ही अंदर डाल देंगे इसके, ठीक है, कोई बदबूदार या वैसे टैबलेट होती है तो वही डाल देते हैं अंदर। एंड सेमी सॉलिड्स, कई बार कुछ हम लोग सेमी सॉलिड्स का भी इस्तेमाल कर लेते हैं इसको भरने के लिए, ठीक है। Fixed oils and other liquids, fixed oils, fixed oils and other liquids that do not dissolve gelatin, जो जेलेटिन को डिसॉल्व नहीं करें, ऐसे ऑयल या लिक्विड जो जेलेटिन को डिसॉल्व नहीं करें वो may be filled into the hard gelatin capsule, ऐसे को हम लोग hard gelatin capsule के अंदर फिल कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। The empty capsules are available in various sizes, जो एम्प्टी कैप्सूल्स हैं, खाली capsule, जो अच्छा इसकी मैन्युफैक्चरिंग ना हार्ड जेलेटिन वाले की दो पार्ट में मैन्युफैक्चरिंग होती है। capsule अलग बनाए जाते हैं, उनको बना करके फिर दूसरे डिपार्टमेंट में भेजा जाता है, वहां पर उसके अंदर ड्रग भरा जाता है। तो देखो अलग अलग साइजें बनते हैं। They are number according to the capacity of capsule, उनको नंबर दिया गया है capsule की कैपेसिटी के according. The number start from triple zero and goes up to five. This is your one marks question बेटा, मार्क करेंगे, ठीक है ना। ये तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन है, यानी कि एमसीक्यू का, एमसीक्यू का क्वेश्चन है कि उसकी नंबरिंग क्या होती है। सबसे बड़ा ट्रिपल जीरो होता है, सबसे छोटा फाइव होता है। कितने ट्रिपल जीरो के अंदर कितने मिलीग्राम आ सकता है उसकी वैल्यू दे रखी है, ठीक है, जो तुमको याद करनी है। लास्ट ईयर शायद किसी स्टेट में एक क्वेश्चन आया है, सबसे बड़े capsule का साइज क्या होता है, यानी कि जो ट्रिपल जीरो है उसका साइज लगभग कितना जा रहा है, ये मिलीमीटर्स में है, ट्वेंटी फाइव, लगभग ट्वेंटी फाइव मिलीमीटर्स है, या इंचेस की बात करें हम लोग तो लगभग वन इंच के अप्रॉक्स है मैक्सिमम साइज, ठीक है ना। तो ये साइज मैक्सिमम सबसे बड़ा और सबसे छोटे का तो पक्का याद कर लेना जरूरी है। क्लियर है? तो साइज का मैटर क्लियर हो गया। आगे आते हैं soft gelatin capsule. Soft gelatin capsule की अगर हम बात करें तो ये सॉफ्ट होते हैं, जैसे देखो, जैसे इस टाइप से देखे होंगे ना तुमने, गोलियां से आती हैं। जैसे एक आंख में, आंख में ट्यूब आता है, निवोरी वाला ट्यूब बोलते हैं डालने के लिए, वो भी सॉफ्ट जेलेटिन का बना हुआ होता है, ठीक है ना। ओके, तो आगे आते हैं हम लोग soft gelatin capsule. Soft gelatin capsules are one piece, ये एक ही पीस का होता है, इसको हम खोल नहीं सकते हैं। हर्मेटिकली सील्ड, हर्मेटिकली मतलब होता है बहुत कायदे से अच्छे से उसे सील किया हुआ रहता है सॉफ्ट जेलेटिन शेल्स को, ठीक है ना। Hermetically sealed soft gelatin capsules होते हैं या शेल्स होते हैं। They have long been preferred dosage form for those taking health and nutrition supplement. बहुत लंबे समय से इसको हम लोग जो न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स होते हैं, विटामिन के कैप्सूल्स होते हैं, फिश लिवर ऑयल वगैरह जो होता है, उसका लिवर ऑयल वगैरह फिश ऑयल होता है, उसके लिए capsule वगैरह का इस्तेमाल हम लोग जनरली इसी सॉफ्ट का करते हैं, सॉफ्ट जेलेटिन capsule का करते हैं। Soft gelatin capsules are available in round, इसके कई सारे शेप हैं, वो केवल सिलेंड्रिकल शेप में था हार्ड वाला, राउंड है, ओवल है, ट्यूब लाइक शेप है ना, कई सारे शेप्स में अवेलेबल है ये। They are made from gelatin, again ये भी जेलेटिन से बना हुआ होता है। The gelatin is plasticized by addition of glycerine and sorbitol, ये मार्क करेंगे, उसको मुलायम कर लेते हैं, प्लास्टिसाइज कर लेते हैं ग्लिसरीन और सॉर्बिटॉल मिला करके। The soft gelatin shell may contain preservative to prevent the growth of fungi, क्योंकि सॉफ्ट होता है तो उसमें और पानी तो होता ही है, उसके अंदर फंगस लग सकता है, तो उसके अंदर हमें जेलेटिन को बनाते वक्त उसके अंदर प्रिजर्वेटिव भी डालने पड़ते हैं। They are use to enclose liquid medicaments, oils. अब क्योंकि पूरा क्लोज होता है तो इसके अंदर हम लिक्विड और ऑयल वाली चीज भी भर सकते हैं, सस्पेंशन भर सकते हैं। Food concentrates and ophthalmic product, ophthalmic मतलब जैसे आंख में निवोई वाला ट्यूब होता है तो आंख में डालते हैं उसके लिए, तो ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट आ गया, ठीक है ना। ये तमाम शेप हैं, ऑब्लोंग लंबे लंबे, ओवल गोल गोल, राउंड सर्कुलर, ओवल मतलब हो गया इस टाइप से अंडा आकार, राउंड बिल्कुल गोल हो गए, सपोजिटरीज एक तरफ पतले एक तरफ मोटे, ठीक है, और स्पेशल शेप्स अलग अलग शेप के ये मौजूद हैं जो कि अवेलेबल है मार्केट में सॉफ्ट जेल कैप्सूल्स। बात समझ में आ रही है? Excipients used in the filling capsule, अब ये कॉमन है, क्या क्या है, वही जो हम टैबलेट इस्तेमाल करते हैं भाई, पाउडर वगैरह जो रहता है, diluent, adsorbent, glidant, anti dusting compounds, ठीक है, ये वही इनके बारे में वही लिख लोगे, अगर आता से आएगा नहीं, लेकिन पता होना चाहिए कि ये उसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेंगे इसे। अगर capsule से टैबलेट, capsule से क्वेश्चन आता है तो 99% ही बल्कि बोलूंगा मैं, क्वेश्चन उठ के यही आएगा, differentiate between soft and hard gelatin capsule, ठीक है ना। तो ये तो तुमको बिल्कुल इस पूरे टॉपिक में कुछ और याद होना हो, ये पूरा याद होना चाहिए। तो आओ देखें क्या है जरा यहां पर। The hard gelatin capsule shell consist of two parts, body और कैप। यहां पे दो पार्ट होते हैं, यहां पर ऐसा कुछ नहीं है। The soft gelatin capsule shell becomes a single unit after sealing the two half of the capsule. ये जस्ट लाइक जो सॉफ्ट जेलेटिन ऐसे दो हाफ होते हैं, इसके अंदर मेडिसिन भर के ऐसे चिपका दिया जाता है, तो सील होने के बाद फिर ये एक सिंगल दिखाई पड़ता है, बट ये इसको हम खोल सकते हैं बॉडी और कैप के रूप में। They are cylindrical shape only, but they are round, oval, tube like, अलग अलग शेप्स में मौजूद हैं। They contain of the contents, इसके अंदर का जो कंटेंट होता है हार्ड जेलेटिन capsule का, यूजुअली कंसिस्ट ऑफ मेडिकामेंट्स और mixture of medicaments in the form of powder, beads और ग्रेन्यूल्स। पाउडर या ग्रेन्यूल्स के रूप में इसके अंदर का मेडिकामेंट होता है, but the contents of soft gelatin capsule usually consist of liquids और सॉलिड डिसॉल्व और dispersed in suitable excipients to give a paste like consistency. या सिंपल हम कह सकते हैं, यहां पर जो भरा जाता है वो सॉलिड होता है और यहां पर जो भरा जाता है वो जनरली लिक्विड रूप में होता है। क्लियर है? They are prepared from gelatin, titanium dioxide, colouring agent and plasticiser. तीन चीजों से मिलकर बना हुआ है, gelatin, titanium dioxide, colouring agent and plasticiser, जो प्लास्टिसिटी, थोड़ा सा प्लास्टिक वाला अपीयरेंस देगा, लचीलापन देगा। They are prepared from gelatin, plasticiser, glycerine और सॉर्बिटॉल एंड प्रिजर्वेटिव। यहां पर एक प्रिजर्वेटिव भी होता है जो कि यहां पर नहीं होता है। ये बेटा छोटा छोटा जो डिफरेंस है ना, ये लिक्विड सॉलिड, ये सब तुम्हारा वन मार्क्स में क्वेश्चन चला जाता है, कई बार आ जाता है। Capsules are sealed after they are filled to ensure that the medicament may not come out of the capsule due to rough handling. Filling and sealing of soft gelatin capsules are done in a combined operation on machine. तो यहां पर क्या कह रहा है, capsule are sealed after they are filled to ensure that medicament may not come out of the capsule. कह रहा है capsule को सील किया जाता है दवाइयां भरने के बाद, लेकिन यहां पर जो फिलिंग और सीलिंग है वो एक साथ हो रही है, फिलिंग एंड सीलिंग एक साथ हो रही है, are done in combined operation, एक ही साथ। फिलिंग फिल हुआ और सील कर दिया, एक साथ ही बनता है। यहाँ पे capsule अलग से नहीं बनाए जाते हैं, प्रोसेस देखेंगे अभी हम, समझेंगे उस प्रोसेस को। तो ये कुछ गिने चुने पाँच पॉइंट हैं जो इंपॉर्टेंट है, इसमें कुछ और एक्स्ट्रा तोड़ करके इसमें से अलग से कुछ बना सकते हो, ठीक है ना। तो ये तुम्हारे पास difference of hard and soft gelatin capsule very important. अब यहां पे आते हैं manufacturing of hard gelatin capsule, कैसे होता है मैन्युफैक्चरिंग। तो बात करें, ये जस्ट कुछ वैसा ही है, कैसा है, अच्छा ये यहां पर डबलिंग हो रही है, ठीक है। तो सबसे पहले कभी तुम लोग देखा है, कभी यूट्यूब वगैरह पे देखा हो, कहीं मॉल वगैरह गए हो, तो वहां पे सामने सामने क्या करते हैं, आइसक्रीम लेते हैं, गीले से लिक्विड में डालते हैं, तुरंत हवा के आगे रखते हैं और वो एकदम कड़क होकर सूख जाती है, उसके ऊपर कवरिंग चढ़ जाती है। देखा है? पानी आ गया मुंह में <laughs> देखा होगा ना, इस तरह से डायरेक्ट पानी में डिप किया और बाहर निकाल के पानी की हवा चलती है ठंडी ठंडी, उसके आगे रख देते हैं, उसके ऊपर जम जाता है वो। सेम वैसे ही यहाँ पर होता है। पहले हम लोग डिप करेंगे, ठीक है, मशीन होती है इस तरह से राउंड शेप की रहेगी, इसके नीचे ना इस टाइप से capsule के शेप के ना वो निकले हुए रहते हैं, ठीक है। इसको हम लोग क्या करेंगे, जो जेलेटिन होता है उसमें ऐसे डिप कर देंगे। डिप करने के बाद और ये ना ऐसे गोल गोल घूमते रहते हैं, तो जेलेटिन को अपने ऊपर लपेट लेगा, जेलेटिन लपेट लिया अपने ऊपर, बाहर आएगा, उसके ऊपर उस, क्या करते हैं हम लोग, ड्राइंग, फिर स्ट्रिप ड्राई कर लिया, फिर इन खॉल्स को निकाल लेते हैं खांचों से, ये खांचे निकल निकल के अलग आते हैं, फिर हम इसे ट्रिम करते हैं। साइज थोड़े छोटे बड़े होते हैं, बनाते वक्त थोड़ा सा फिनिशिंग इतनी अच्छी नहीं आती है। मान लो कोई जेलेटिन की लेयर कुछ ऐसी थी, ऐसी चढ़ गई है, कोई जेलेटिन की लेयर ऐसी ऐसी हो गई है, तो फिर नाइफ की हेल्प से हम एग्जैक्ट काट देते हैं एक शेप में इसको, तो एक फिनिशिंग आती है। और लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, पॉलिश करते हैं अलग अलग कलर से, ठीक है। देख लें फटाफट। तो सबसे पहला काम क्या है, dipping. Pairs of the stainless steel pins, pair दो दो जोड़े होते हैं, ऐसे स्टेनलेस स्टील को ऐसे डिप करेंगे। Dip in the solution to simultaneously form the cap and body, एक साथ उसकी कैप और बॉडी एक साथ बनती है, दो कैप हो गए एक साथ, एक बॉडी का एक कैप का, ऐसे डिप किया सॉल्यूशन के अंदर और ऐसे ना गोल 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 घूमते रहेंगे। The dipping solution is maintained at the temperature of about 500 degree centigrade in a heated jacket dipping pan. ठीक है, पैन रहता है, हीट करते रहते हैं, उसका सॉल्यूशन रहता है गाढ़ा गाढ़ा सा, उसके अंदर जाकर के ये इस तरह डिप हो गया और ये ऐसे ऐसे घूम रहा है, तो इसके ऊपर ऐसे गोल गोल लपेटता जा रहा है। क्लियर है बातें? Now spinning, the pins are rotated to distribute the gelatin over the pins uniformly. जो पिन है इसके अंदर की ऐसे गोल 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 घूम रही है, तो इसके ऊपर ऐसे करके जेलेटिन लपेट जाता है। To avoid the formation of beads at the capsule end. अच्छा, गोल अगर ऐसे करके नहीं घूमेगा तो क्या होगा, जब ऐसे निकलेगा तो नीचे की तरफ से चोंच सी निकल आएगी, तो लगातार घूमता रहता है तो नीचे क्या है, चोंच नहीं बन पाती है, चोंच मतलब एक्स्ट्रा नहीं रहेगा, तो बीड बीड अलग से गांठ जैसी नहीं नजर आएगी, ठीक है।
Then drying, the gelatin is dried by a blast of cool air. तुरंत एकदम एक ब्लास्ट, बहुत तेजी से ठंडी हवा फेंकी जाती है to form a hard shell, और वो एकदम से जम जाता है। गर्म होता है ना, ठंडा होगा तो एकदम से जम जाता है। The pins are move through the series of dry kilns to remove water. और उसके बाद ड्राई क्लींस होती है, एक सेटअप होता है, उसके अंदर से उनको गुजारा जाता है, जैसे कि उसके अंदर से जो एडिशनल वाटर है उसको हटा दिया जाए। स्ट्रिपिंग मतलब कि स्ट्रिप मतलब क्या होता है, स्ट्रिप उतारना, किसी चीज को उतार लेना, कपड़े उतारना स्ट्रिपिंग कहलाता है। A series of bronze jaws strip, bronze की बनी हुई ऐसे नोकीदार रहती हैं, वो ऐसे क्या करेंगे, जैसे ये है ना, ऐसे खींच करके क्या करेगी, इसके अंदर capsule सेल्स को निकाल निकाल के अलग करेगी। And body portion of the capsule from the pins, तो कैप एंड बॉडी पोर्शंस को ऐसे जॉज लगे रहते हैं, खींच खींच के, ऐसे यहाँ पर ये है तो ऐसे खींच खींच के इसको निकाल करके अलग कर लेगा। Now trimming and joining, the stripped cap and body portions are trimmed. अब मैंने जैसे बताया कि मान लो कोई capsule, भाई capsule का ऐसा होना चाहिए, अब मान लो कोई capsule ऐसा हल्का सा एक्स्ट्रा ये निकल आया है या कुछ एक्स्ट्रा लंबा हो गया है, तो हमें इसे एक सीरीज उसमें डालते हैं, नाइफ्स होती हैं वो एक ही शेप में सबको एक साथ कट करके एक शेप में लेके आते हैं। Tripping and, uh, trimming and joining, तो बॉडी और कैप को ट्रिम किया जाएगा और उनको फिर जोड़ दिया जाएगा। The stripped cap and body portions are trimmed to required length by stationary knife, जितनी लेंथ चाहिए उतने में उसे ट्रिम कर दिया, काट दिया जाएगा। The cap and body lengths are precisely trimmed to plus minus point five millimetre tolerance. कितना उसके अंदर गलती की गुंजाइश है, पॉइंट वन फाइव मिलीमीटर, इससे ज्यादा नहीं। After trimming to the right length, सही लेंथ में जब कट गया है, the cap and body portions are joint, उनको ज्वाइन कर दिया जाता है क्योंकि अभी उसके अंदर मेडिसिन नहीं भरी जा रही है, मेडिसिन भरने के लिए उसे आगे भेजा जाएगा। Finished capsules are pushed into a conveyor, conveyor belt होती है जो फिनिश होकर नीचे गिराता जाता है, कन्वेयर बेल्ट ऐसे आगे उसे लेके चलता रहता है, which carries them out to a container, वो कंटेनर से उसे बाहर ले आता है। Capsule quality is monitored throughout the production process, capsule की क्वालिटी को मॉनिटर किया जाता है पूरी प्रोडक्शन के दौरान, including size, moisture content, single wall thickness and colour, हर एक चीज उसकी चेक की जाती है पूरे प्रोडक्शन के दौरान। Capsules are sorted and visually inspected on specially design inspection stations, proper मतलब उनको चेक किया जा रहा है जो इंस्पेक्शन स्टेशंस होते हैं। Perfect capsules are imprinted with the client logo on high speed, जो capsule परफेक्ट होते हैं उसके ऊपर क्लाइंट जिसने बोला है प्रोडक्शन के लिए उसका लोगो लगा दिया जाता है और उसे आगे पास कर दिया जाएगा। फिर पॉलिश की जाएगी, लोगो लग गया, अब पॉलिशिंग, इस तरह का एक कंटेनर रहता है, अंदर ये देख रहे हो मिक्सिंग ब्लेड से ऐसे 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 इसको करते रहेंगे और ये अंदर से इनलेट, ये हवा जा रही है, ये स्प्रे गन है, स्प्रे मारेगा और सारे के सारे कैप्सूल्स के ऊपर क्या हो जाएगी, कलरिंग हो जाती है। ठीक है, तो इसको हम पैन पॉलिशिंग कहते हैं, क्लोथ डस्टिंग भी होता है, capsule are rubbed with the cloth, उसके बाद उसे कपड़े से रगड़ा जाता है, हाथ से नहीं, प्रॉपर मशीन का सेटअप होता है। ब्रशिंग है, capsule are feed under the soft rotating brush. तो पॉलिशिंग कई तरीके से हो सकती है। नाउ स्टोरेज, जो capsule बन गए हैं, finished capsule normally contain an equilibrium moisture content of 13 से 16%, इतना उसके अंदर मॉइस्चर होता है। To maintain a relative humidity of 40-60% when handling and storing capsule, और उस लगभग 40-60% उसके अंदर उसके आसपास ह्यूमिडिटी रहनी चाहिए जब उसको हम लोग स्टोर कर रहे हैं या हैंडल कर रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा ड्राई या हीट नहीं होनी चाहिए। तो ये उसकी स्टोरेज कंडीशन आ जाती है। अब हमारे पास क्या है, capsule बनके तैयार हो गया है, तो आओ अब जरा हम उसे फिल कर लें। ठीक है, capsule बनके तैयार हो गया, hard gelatin capsule बनके तैयार हो गया। भरेंगे कैसे, उसके अंदर भरना है। तो देखो हम लोग यहाँ पर ना भरने के कई सारे तरीके होते हैं, ऑटोमेटिक, सेमी ऑटोमेटिक, लेकिन हम लोग यहाँ पे बात करेंगे हैंड ऑपरेटेड, जो हाथ से ऑपरेट होती है। ठीक है, तुम लोग अगर डालोगे यूट्यूब पे hand operated filling machine, capsule filling machine, तो तुमको दिख जाएगा। अब देखो इसमें होता क्या, सिंपल सी बात बताऊं तुम लोगों को, समझ लो। यहां पर ना एक खांचे हैं, ये यहां पर क्या है, ये खांचे जैसे हैं। एक ट्रे होती है यहां पर जिसे हम लोडिंग ट्रे कहते हैं, थोड़ा सा समझ लो, फटाफट समझ में आ जाएगा। ठीक है, एक क्या है, ये <coughs> लोडिंग ट्रे होती है, इसके अंदर क्या है, खांचे बने होते हैं इस टाइप से। ठीक है, हम इसके अंदर अपने कैप्सूल्स को सेट कर देते हैं। कैप्सूल्स हमारे क्या हो गए, सेट हो गए। इसको उठा करके हम यहां रखते हैं। ठीक है, this is a loading tray. इसको उठा करके हमने यहां रखा, ये बेड है, यहां पर क्या है हमारे पास, capsule जो है सारे इस तरह से सेट हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इस लोडिंग ट्रे को हटा देंगे, मतलब मेरे लोड कर दिया लोडिंग ट्रे से, हमने क्या किया, capsule यहां पर हमने लोड कर दिए। ठीक है, लोड करने के बाद क्या किया हम लोगों ने, आ, ठीक है, यहां पर हमारे पास ना एक वो होता है, क्या कहते हैं, पाउडर ट्रे, इस टाइप से रहेगा, और जैसे रहता है ना कूड़े उठाने वाला, ऐसे स्लैंट रहता है यहाँ पे, इस तरह, इस तरह से रहेगा। यहां पे हम लोग क्या करेंगे, पाउडर ले जा करके इसको उठा करके यहां रख देंगे, ऐसे करके। ठीक है, और जो पाउडर हमने डाला है ना, जैसे कि मैं क्या उसकी हेल्प से बताऊं, सपोज मेरे पास वो है, सपोज मैं अपना मोबाइल उठा लेता हूं, तो पाउडर को ऐसे डाला स्पैचुला की हेल्प से और ऐसे ऐसे करके इसके अंदर लेवल किया, तो सारा पाउडर इसके अंदर सेट हो जाता है। फिर हम लोग क्या करते हैं कि ये जो ऊपर पिन प्लेट होता है इसको ले जा करके ऐसे प्रेस करते हैं, तो जो पाउडर होता है ना वो अंदर दब जाता है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर जैसे मान लो 200 capsule है, तो 200 capsule के अंदर उतना पाउडर जाना चाहिए, पाउडर कैलकुलेट होकर रखा होता है। अब बचा हुआ है तो इसको प्रेस करेंगे, फिर पाउडर डालेंगे, फिर ऐसे समेट देंगे, और जो एक्स्ट्रा पाउडर बच जाता है उसको ऐसे खींच करके इस तरफ यहां चढ़ा लेते हैं, यहां पे जो जगह होती है, और फिर ये पाउडर ट्रे को हम लोग अलग कर देते हैं।
बात समझ में आई? फिर हम लोग इस तरीके से पाउडर ट्रे को अलग कर देंगे। क्लियर है? अब इसको हटाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम्म, ठीक है, फिर हम लोग क्या करते हैं, जो वो होता है, आ, क्या कहते हैं, इसके ऊपर का कैप होता है, उसको ले जा करके लोडिंग ट्रे की हेल्प से रखेंगे, इसको ले जा करके ऐसे प्रेस करेंगे, ठीक है। यहाँ प्लेट विद रबर टॉप होता है, प्रेस करेंगे थोड़ा सा, और यहाँ पे लीवर और कैम हैंडल होता है, उसकी हेल्प से, अच्छा ठीक है, इसको प्रेस कर देंगे तो कैप उसमें क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी। और फिर यहाँ से हम लोग ये लीवर और ये कैम हैंडल करेंगे तो लीवर से एक्चुअली लीवर होता है लॉक करने के लिए, जैसे ये प्रोसेस को नीचे किया, लॉक कर दिया, ठीक है ना, कैम हैंडल है। फिर ये कवर जब इसके अंदर बंद हो जाएगा, दबाएंगे, capsule में बाहर आ जाएंगे और ट्रे से लेकर के हम उसे बाहर कर लेंगे। क्लियर है? अब इसको हम लाइन बाय लाइन मोटा मोटा समझा दिया मैंने कि क्या हो रहा है, किस तरह capsule डाले, फिर पाउडर डाला, प्रेस किया, लॉक कर दिया, उसका कैप ढक दिया, बाद में capsule को बाहर निकाल लिया, ठीक है। तो ये हो गया मेरा हैंडमेड। तो क्या बोल रहा था, एम्प्टी capsule, जो capsule खाली है, are filled in the loading tray, ठीक है। अब हम इसको बारी बारी से लाइन टू लाइन समझते हैं। लोडिंग ट्रे में भरेंगे and it is placed over the bed, इस बेड के ऊपर रख देंगे। The cam handle is operated to separate the capsule cap from their bodies. जो कैम हैंडल की हेल्प से हम लोग जो capsule मैंने यहाँ भरे थे वो कैप्स को अलग कर लिया जाएगा। पूरा पूरा फुल capsule था ये, स्टार्टिंग में कैसा capsule था ये, फुल capsule था, ठीक है। तो फुल capsule यहाँ सेट हो गया, कैम हैंडल की हेल्प से मैंने वो क्या कर लिया, उनकी कैप्स को अलग कर लिया। ओके, आगे आते हैं। The powder tray is placed in proper position. Powder, powder tray के अंदर पाउडर भरा, उठा करके प्रॉपर पोजीशन पर रखा and filled with the accurate quantity of the powder with the scraper. Scraper क्या होता है मैंने बताया ना, इसे मोबाइल लेके मैं ऐसे बता रहा था, ऐसे स्क्रैपर की हेल्प से पूरा प्रॉपर पाउडर भर देंगे। The excess powder is collected on the platform of the powder tray. जो फालतू का पाउडर होगा उसे खींच के किनारे कर लेंगे। यहाँ पे प्लेटफॉर्म रहता है, या अलग क्या रहता है प्लेटफॉर्म, ऐसे साफ करके स्क्रैपर से किनारे कर लेंगे उसे, ठीक है। The pin plate is lowered and the filled powder is pressed. जो पिन प्लेट होती है उसे नीचे करेंगे, ठीक है। द फिल्ड पाउडर, जो पाउडर यहाँ भरा हुआ है उसको दबा देंगे by moving the pin downward, pin को नीचे खींचते हुए। After pressing the pin plate is raised and the remaining powder is filled into the bodies of the capsule. जब पिन प्लेट को वापस हटा देंगे, उसमें जगह बन चुकी है यहाँ पर capsule के अंदर। फिर इस, आ, पाउडर ट्रे की हेल्प से फिर और पाउडर जो बचा हुआ उसको फिल कर देंगे। The powder tray is removed, बाद में पाउडर ट्रे को हटा देंगे आफ्टर इट्स कंप्लीट फिलिंग। जब पूरा पाउडर भर चुका तो उसे हटा देंगे। The cap holding tray is again placed in position. जब कैप होल्डिंग ट्रे, जिस ट्रे ने कैप को होल्ड किया हुआ था स्टार्टिंग में जिसने निकाला था, उसको वापस से वहां लगा देंगे पोजीशन पे, ठीक है। The plate with the rubber top is lowered and the lever is operated, ठीक है। ये रबर टॉप है, इसको लगा करके ऐसे प्रेस कर देंगे, ठीक है। कैप जिसके अंदर कैप लगी हुई थी उसको रखा इसके ऊपर, फिर इसको ले जाकर के यहां पर प्रेस कर दिया हम लोगों ने।
Okay, the cap holding tray is again placed in position, वापस से उसको अपनी जगह पे ले आएंगे। The plate with the rubber top is lowered and the lever is operated to lock the caps and body. Lever को ऑपरेट करेंगे जिससे कि कैप और बॉडी लॉक हो जाए। The loading tray is then removed and the filled capsule are collected. जो लोडिंग ट्रे स्टार्टिंग में डाली थी वहां पर उसको रिमूव कर लेंगे और जो भरे हुए capsule है उनको कलेक्ट कर लेंगे, निकाल लेंगे। अब क्या कह रहा है, विद अ 200 होल मशीन, 200 जिसके अंदर 200 होल्स होते हैं, है ना, होल्स काउंट करेंगे 200। About 5000 capsules can be filled in 1 hour, लगभग 5000 capsule भरे जा सकते हैं एक घंटे में। वेयर एज जबकि in a machine having 300 holes, अगर किसी मशीन में 300 होल्स हैं, साढ़े सात हजार capsule यानी कि 7500 capsules can be filled in 1 hour, एक घंटे में भरा जा सकता है साढ़े सात हजार capsule. क्लियर है, सिंपल है। इसको बेटा थोड़ा सा देखो, ऑपरेटिंग सिस्टम है ये, जितना मैंने यहाँ बताने की कोशिश की है थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकती है, मैं जरूर कहूंगा बिल्कुल एग्जैक्ट माइंड में चीजें सेट हो जाएं उसके लिए capsule filling machine hand operated को जरूर यूट्यूब पर डालना, प्रॉपर वहां पे मशीन को प्रेस प्रेस करके काफी सारे वीडियोस वहां पे पड़े हुए हैं, तो एग्जैक्ट एकदम माइंड में पिक्चर सेट हो जाएगा, फिर तुम्हें पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। क्योंकि लाख देख लो, यहाँ पिक्चर में लाख कर लोगे, जब तक प्रैक्टिकली चीज ना देखो ये सब चीजें तब तक उतना अच्छा माइंड में सेट नहीं होता। और जिन बच्चों को समझ में आ गया ओके है, आगे बढ़े। क्लियर है बातें, आगे आते हैं। Manufacturing of soft gelatin capsule, hard का हो गया, अब बात कर लेते हैं सॉफ्ट की। तो कई सारे प्रोसेस हैं, चार तरीके हैं, plate process, rotary die process, accogel machine, reciprocating die. हम लोग यहां डिस्कस करेंगे रोटरी डाई प्रोसेस। तो देखो यहां पर रोटरी डाई प्रोसेस क्या होती है, वेरी सिंपल। सब लोगों के घरों में गुजिया वगैरह बनती है, गुजियों के सांचे होते हैं, सबने देखे होंगे। तो वैसे ही यहां पर देखो क्या होता है, एक टैंक होता है जिसके अंदर जेलेटिन भरी होती है, वो जेलेटिन नीचे जाके यहाँ पर कूलिंग ड्रम है, यहाँ पे क्या करता है कूलिंग ड्रम क्या करेगा, इसके ऊपर लपेट करके इस तरीके से एक पतला सा रिबन टाइप का, पतला पतला जेली का रिबन टाइप का पतला पतला सा रिबन बनेगा यहाँ पर, यहां से बनेगा और यहां से बन रहा है ये, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ठीक है। तो ये रिबन एक यहां से गया, सेटअप होता है यहीं से, एक रिबन यहां से आ रहा होता है, और ये दो रोलर हैं, डाई रोलर। डाई रोलर कैसे हैं मैं तुम लोगों को बताऊं, बात को समझना। जैसे देखो डाई रोलर मैंने यहां दिखा रखे हैं, ठीक है, इनमें खांचे कटे हुए हैं इस टाइप से, ठीक है। यहां पर ऐसे मैं बात को समझने की कोशिश करना, जैसे कि डाई है, सपोज ये डाई है और ये जेलेटिन है, ये जेलेटिन यहां से आ रही है, ये जेलेटिन यहां से ये आ रही है जेलेटिन, ये जेलेटिन यहां से आ रही है, ये डाई के आगे आ गई, इस तरफ वाली डाई में जेलेटिन यहां से आ रही है, ये आगे आ गई, तो दोनों के आगे ऐसे करके, अब बात समझ में आ रही होगी, दोनों का आगे जेलेटिन capsule है इस तरीके से, और सेम टाइम पर मेडिसिन इसके अंदर डाली जाती है और ये इस तरीके से प्रेस हो जाती है। तो ये डाई, डाई मतलब सांचे, खांचे, और ये इस तरह से प्रेस हो गया और प्रेस होने के बाद ये आगे निकल जाता है। तो capsule अलग और फालतू की जो कटिंग होती है जेल, जेलेटिन की बची हुई वो अलग हो जाती है। capsule लॉक होकर के हमारा इधर आ जाता है, फिल, आ, मेडिकामेंट, और दोनों तरफ से जो डाई से जो ये जेलेटिन आ रही है, ये आपस में ऐसे करके ऐसे चिपक जाएँगी, यहाँ जैसी बीच में आएँगी, ये देख पा रहे हो ना यहाँ पर, ये ऐसे करके चिपक जाती हैं, तो दोनों की दोनों जैसे गुजिया में, गुजिया देखिए ना, सांचा होता है, बीच में लोई डालते हो आटे की, मैदा की, ठीक है, उसके बाद उसको ऐसे प्रेस करते हो, कर देते हो तो गुजिया चिपक जाती है। सेम प्रोसेस यहाँ पर है, ये बीच में खांचा होता है, दोनों तरफ से जेलेटिन रिबन आती है, ये ऐसे प्रेस हो जाती है, और उसी टाइम पे जिस समय प्रेस हो रही होती है सेम टाइम पर मेडिसिन उसके अंदर डाली जाती है, ठीक है, और मेरा capsule बनके तैयार हो जाता है। तो ये पूरा सेटअप है, क्लियर है। ये प्रोडक्ट मटेरियल है। सेम टाइम पे जिस समय यहाँ पे प्रेसिंग हो रही है उसी टाइम पे यहाँ पे मेडिसिन डाली जाती है, तो एक टाइम पर ही ये निकल करके बाहर आता है, और जो capsule होते हैं इस तरीके से निकल निकल के बाहर आते रहते हैं। बात समझ में आ गई। तो रोटरी डाई प्रोसेस की बात करें, in this machine the soft gelatin capsules are prepared, soft gelatin capsule prepare किए जाते हैं and then filled immediately with liquid, और तुरंत ही लिक्विड से भर दिए जाते हैं। सॉफ्ट जेलेटिन तुरंत बनेगा और तुरंत उसके अंदर लिक्विड भरा जाएगा, ठीक है। It is having two hoppers, two hoppers हैं, एक जेलेटिन के लिए एक हॉपर, ये दूसरा हॉपर, ठीक है, एंड टू रोटेटिंग डाई, दो रोटेटिंग डाई होती है, डाई रोटेट कर रही है, ठीक है ना। ये डाई वाले पार्ट को मैंने यहाँ पर ये दिखाया हुआ है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, एक ऐसे घूमेगा तो एक ऐसे घूमेगा, उल्टा उल्टा डायरेक्शन में। जैसे अपना गन्ना, गन्ने का जूस पीते हो ना, उसमें जैसे जिस तरीके से डाई मतलब वो रोलर घूमते हैं। Liquid mixture is placed in one hopper and the liquid medicament in the other. Liquid mixture एक में, मेडिकामेंट एक में रखा जाएगा। The two rotating die rotate in opposite direction. ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में घूम रहे हैं, ऐसे ऐसे घूमेंगे तभी तो आ पाएँगे, ठीक है। When the fluid gelatin mixture enters the machine from the hopper, it produces two continuous ribbon. Hopper से जैसी मशीन में आता है ये दो रिबन बनाता है, एक रिबन इसके ऊपर चढ़ती है, एक रिबन यहाँ से इसके ऊपर आती है, ठीक है। At this stage, okay, continuous ribbon, okay, these half shells of the capsule is formed, ठीक है। अब जो रिबन्स है ये these form, यहाँ पे होना चाहिए these forms half shells of the capsule. जो कैप्सूल्स के हाफ सेल्स होते हैं ना, इधर इधर वाले, ये रिबन्स एक हाफ सेल इधर बना, एक हाफ सेल इधर बन गया, क्लियर है। At this stage the measured quantity of medicament, इसी टाइम पर एक नापी हुई दवाई की जो क्वांटिटी होती है filled into it with the stroke of a pump. जैसे भर रहा होता है एक पंप, ऐसे झटके से पंप, एक पंप कर दिया गया, तो उतनी दवाई एक झटके में अंदर जाती है और तुरंत वो सील, मतलब जितनी देर में सील होगा ना उतनी देर में पंप से वो प्रेशर से अंदर जाएगा, खट एकदम बंद, है ना, बॉल आई बंद, दवाई आई बंद, इस टाइप से। Okay, pump with the subsequent movement of die the other half capsule is formed. Okay, तो क्या कह रहा है, at this stage the measured quantity of medicament is filled into it with the stroke of a pump with the subsequent movement of the dies The other half capsule is formed. ठीक है, the two halves of the capsule are sealed together by the heat and pressure of the rotating die. Rotating die का जो हीट और प्रेशर होता है, प्रेशर आपस में चिपकने से जो प्रेशर बनता है उससे वो दोनों आपस में सील हो जाते हैं। As the die rolls rotate the convergence of the machine die pocket seals and cut out the filled capsule. ठीक है, तो मैंने तरीका समझा दिया है, जैसे जैसे रोल करेगा, रोटेट करेगा, इसे कट करेगा, बाहर निकाल देगा, वेस्ट को अलग निकाल देगा। क्लियर है? कुछ लैंग्वेज है यहाँ पर, कई बार समझने में हो सकता है तो तुम्हें लगे कि एग्जैक्ट समझ में नहीं आ रही, तो जो मैंने हिंदी में जिस हिसाब से बोला है ठीक उसी प्रकार से लिख लो यहाँ पर। ठीक है, चीजों को एकदम एग्जैक्ट, कई बार जो मैकेनिज्म को एग्जैक्ट समझने में कई बार दिक्कत आता है। ठीक है, तो ये सात आठ पॉइंट में तुम लोग इसकी, आ, सॉफ्ट जेल capsule की मैन्युफैक्चरिंग एंड फिलिंग दोनों एक साथ है यहाँ पर। क्लियर है बातें, क्या क्या हो रहा है। इवोल्यूशन ऑफ capsule सेम जैसे हम लोग टैबलेट में करते हैं, uniformity of weight, content of active ingredient, disintegration test और डिसोल्यूशन टेस्ट, बिल्कुल सेम वैसे ही करते हैं यहाँ पे भी। ठीक है, आगे आते हैं leak test procedure, PTLT apparatus. एक अपरेटस होता है जिसकी हेल्प से हम लोग capsule का लीक चेक करते हैं, capsule लीक तो नहीं है। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, आओ देखें जरा। The leak test apparatus is widely applied in pharmaceutical industry, है ना। आ, ये है फार्मा टेस्ट, लीक टेस्ट करके है। The leak test apparatus is widely applied in the pharmaceutical industry for checking strips. जो स्ट्रिप्स तुम लोगों ने फैक्ट्री में बन जाती है, मतलब हम लोग जो बना देते हैं मैन्युफैक्चरर, ठीक है, या ब्लिस्टर्स कोई capsule बना दिए हैं, बोतल है, टैबलेट है, capsule है, सिरप है, सो ऑन, कोई भी चीज जो बन गई है जिसके अंदर लिक्विड वगैरह या कोई चीज पैक की गई है, वो लीकेज तो नहीं है। अब मान लो कोई एल्यूमिनियम फॉइल है, वो मान लो पानी में गिर गई, लीकेज होगा तो पानी उसके अंदर चला जाएगा, दवाइयाँ जिसके अंदर पैक है और दवाइयाँ हमारी खराब हो सकती हैं, तो चेक करना पड़ेगा। तो उसके लिए सेम प्रोसीजर है, सेम अपरेटस है। Okay, it also find application in the food industry. जो खाना पैक करते हैं हम लोग, वैक्यूम पैक करते हैं खाना, वहां पे भी हम इस अपरेटस का इस्तेमाल करते हैं। Where it can be effectively use to check the air tightness of sweet packets, ready to eat pre packet food, है ना, जहां जहां पे एयर टाइट पैकेट्स होते हैं फूड के, जैसे कि स्वीट मिठाई का है या रेडी टू ईट पैकेट्स, बहुत सारे आजकल खाना यहाँ तो नहीं है लेकिन विदेशों में बहुत ज्यादा खाना जो है आता, बस डाल के हीट कर दो, खाना तैयार है ना, आता है ना। कन्फेक्शनरी पैकेजिंग्स हैं, पैक्स ऑफ नूडल्स हैं, sauces, to name but a few sauces, ठीक है, ये कुछ नाम है, कुछ थोड़े से बहुत बहुत सारी चीजें होती है खाने की इंडस्ट्री में जो कि चेक की जाती है इसी की हेल्प से। Samples are placed into the desiccators housing and the lid is placed in position. अब उसमें होता है कि एक्चुअली ऐसा समझ लो, इस तरह से कमरा चैम्बर रहेगा, ठीक है, ढक्कन रहता है, इसे खोल देंगे, इसके अंदर रख देंगे। ये एक ग्लास का बना हुआ है, यहाँ से एक पाइप जाता है और यहाँ पूरी मशीन होती है, ठीक है, यहाँ पे इसकी ये एलईडी लगी होती है, यहाँ पे पूरे बटन होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ बटन दबा करके हम इसके अंदर वैक्यूम क्रिएट करते हैं। क्या क्रिएट करते हैं? वैक्यूम। इसके अंदर हमारे सैंपल रखे हुए, मान लो capsule की बात करें तो capsule रखा हुआ है इसके अंदर, सैंपल के अंदर, ठीक है ना। इस टाइप की मशीन होती है। यहाँ डायग्राम देना भूल गया हूं मैं, कोई बात नहीं, चेक कर लेना एक बारी।
तो इसी टाइप की मशीन रहती है, बगल में ग्लास का छोटा सा चैम्बर रहता है, ठीक है, इसी टाइप का, और मशीन से कनेक्ट रहता है, यहाँ पे हम लोग ऑपरेट करते हैं इसको। अब क्या कह रहा है, इसी को हम डेसिकेटर चैम्बर बोल देंगे जो जिसके अंदर वैक्यूम क्रिएट होगा। आगे आते हैं, samples are placed into desiccators housing and the lid is placed in position, ढक दिया, बंद कर दिया। अब the pump start to produce a vacuum inside the desiccators, इसके अंदर वैक्यूम क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। And the vacuum is held for a preset time, और जितना टाइम सेट है, दो मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, जितने टाइम के लिए उस, उस प्रोडक्ट के लिए डिमांड है उतने टाइम के लिए वैक्यूम क्रिएट करके रखा जाएगा। The first issue is that he test, the tested package should keep its shape. पहला इशू क्या है कि द टेस्टेड पैकेज, जिसको पैकेज को टेस्ट किया जा रहा है, शुड कीप इट्स शेप, उसको अपना शेप को बरकरार रखना है, क्योंकि छोटी सी चीज है, ठीक है, during this test, otherwise the sealing is not correct. एक capsule है, ठीक है, इसको वैक्यूम चैम्बर में रखा है, यहां से वैक्यूम बाहर निकाला जा रहा है। अगर वैक्यूम जब बाहर खींचा जा रहा है, अगर इसमें कोई छेद है सपोज, तो यहां से भी हवा निकलेगी और एक capsule क्या होगा, सुकड़ जाएगा। सुकड़ेगा कि नहीं सुकड़ेगा? तो यानी कि अगर ये अपने शेप से, इसका शेप बिगड़ जाता है, इसका मतलब इसके अंदर कहीं ना कहीं छेद है। ओके, आगे आते हैं। सेकेंडली, दूसरा तरीका क्या है, as the package is immersed in colour dye solution, इस पैकेज को हम लोग क्या करें, कलर डाई, एक डाई वाला सॉल्यूशन है उसके अंदर इमर्स कर दें, नॉर्मली मिथाइलिन ब्लू होता है। The venting of the desiccators, desiccators की वेंटिंग, इसका मतलब क्या हो गया, जो वैक्यूम किया क्रिएट किया जा रहा है, वेंटिंग ऑफ द डेसिकेटर, यहां से ना बाहर निकाला जा रहा है हवा को, ठीक है, will allow any hole to be penetrated by the dye. कोई भी अगर होल होगा ना उसके अंदर डाई घुस जाएगी। मान लो यहाँ कोई होल है तो इसके अंदर क्या करेगी, डाई घुस जाएगी। मतलब कि एक पैकेट लिया और इसको capsule को यहाँ डाल दिया है और यहाँ पर क्या है, ये डाई इसके अंदर घुसेगी जा करके, ठीक है। And the content of the flexible packaging will also be stained, और जो उस capsule के अंदर जो कंटेंट है या पैकेज के अंदर कोई कंटेंट है वो भी क्या हो जाएगा, डाई का कलर उसके अंदर आ जाएगा, विल आल्सो बी स्टेन्ड, उसके ऊपर दाग लग जाएगा। With the same colouring material, methylene blue वाला ही दाग लग जाएगा, तो हमको पता चल जाएगा कि इसके अंदर लीकेज है। Similarly small bottles can also be tested, इसी तरह छोटी छोटी बॉटल्स को हम लीकेज को इस तरह टेस्ट करते हैं। A sheet of paper will absorb any leakage, ठीक है, इसको हटा देंगे। ओके, तो छोटी छोटी बोटल्स को हम लोग यहाँ पर इस तरीके से क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं। तो मेन हमारा यहाँ फोकस क्या था, capsule का था, लेकिन थोड़ा सा एक्स्ट्रा सिर्फ इसलिए बताया है, जो तुम लोग मत लिखना एग्जाम में तब भी चल जाएगा, कि फूड पैकेजिंग हुआ, हमारे टैबलेट की पैकेजिंग हो गई है, कोई भी पैकेजिंग है फूड इंडस्ट्री से लेके मेडिसिन इंडस्ट्री में, हम लोग उसको इसी एपरेटस की हेल्प से चेक करते हैं वैक्यूम क्रिएट करके। तो दो चीजें चेक करते हैं, एक जो दवा का शेप नहीं बिगड़ना चाहिए, दूसरा कलर अगर उसके अंदर घुस जाता है तो ये दोनों ही चीजें इंडिकेट करेंगी कहीं ना कहीं लीकेज है। अगर उसका शेप बिगड़ गया है वैक्यूम क्रिएट करने के बाद और उसके अंदर के मटेरियल में ये मिथाइलिन ब्लू कलर पहुंच गया है तो लीकेज का हमें पता चल जाता है।
क्लियर है? स्पेशल एप्लीकेशन capsule जो अपने कोर्स में नहीं है, enteric coated sustain release rectal capsule, capsule containing ophthalmic ointment है ना, हमारे केवल हार्ड और soft gelatin capsule है, लेकिन उसमें फर्दर उसकी वैरायटी को हम ज्यादा डिटेल में अभी यहाँ पर नहीं देख रहे हैं। तो फिलहाल हमारे लिए ये हमारा चैप्टर यानी कि लेक्चर इतना ही था capsule को लेकर के, और ये आ गया अपना mind nurture ऐप। तो बेटा फिर कह रहा हूं मैं, जो जो चीज मैंने इंपॉर्टेंट बताई है उसको जरूर अच्छे से फोकस करना है, ठीक है ना। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, थोड़ा बहुत कई बार लेट हो जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन सभी के नोट्स मिल जाएंगे तुमको सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक में। कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल कर लें, ठीक है। इस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत से बच्चे इस्तेमाल कर रहे हैं इस ऐप का, और आप भी कर सकते हो अगर जरूरत है तो। अदरवाइज सबसे जरूरी चीज है, सबसे जरूरी चीज है वो तुम्हारे द्वारा किया गया रिवीजन। अगर वो रिवीजन नहीं है तो हमारी मेहनत बेकार है, सबकी मेहनत बेकार हो जाएगी, ठीक है ना। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ऑल the best.